तो इस वीडियो में चर्चा करेंगे Heeramandi the diamond Bazaar web series के बारे में। इसके अंदर आठ एपिसोड है और हर एपिसोड जिसकी लेंथ तकरीबन एक घंटे के आसपास रखी गई है। कुछ एक एपिसोड एक घंटे से कम हो सकते हैं, तो अंदाजा लगा लेना कि आपको इस सीरीज को देखने के लिए कितना टाइम देना पड़ेगा या खपाना पड़ेगा। देखो यार, संजय लीला भंसाली के द्वारा डायरेक्ट ये सीरीज Netflix पर जो ये सीरीज आई है, इससे काफी ज्यादा उम्मीदें थी, क्योंकि ये दिखने में काफी ज्यादा सुंदर लग रही थी। इसका ट्रेलर अच्छा खासा लगा था मुझे, क्योंकि काफी ब्यूटीफुल, जैसे कहेंगे सुंदर, कलरफुल। ऑब्वियसली संजय लीला भंसाली की सीरीज है, कोई मूवी है, उसमें कलरफुल क्यों ना हो, ये तो हो ही नहीं सकता। सुंदर क्यों ना हो, ये तो हो ही नहीं सकता। वो चीजें तो हैं डेफिनेटली, लेकिन कहानी या फिर और अदर चीजों की बात करें वो काफी ज्यादा मिसिंग लगी। देखो, इतनी ज्यादा उम्मीद लेकर मैं इस सीरीज को देखने बैठा था। अब क्या होता है कि यार मेरा हमेशा ऐसे रहता है कि जो भी कोई सीरीज आती है, कोई मूवी आती है, तो मैं उसको बहुत लेट देखता हूँ। रीजन ये होता है क्योंकि यार एक तो टाइम का अभाव होता है, फिर थोड़ा बहुत आलस कर जाता हूँ। लेकिन इस बार तो मैंने पक्का सोच लिया था कि जैसे ये सीरीज आएगी, एक मई को रिलीज होनी थी सीरीज, मतलब एक मई को रिलीज होती भी है, तो सोचा था कि एक मई को इस सीरीज को देखना स्टार्ट करूंगा और इसको खत्म कर दूंगा और इसका Review जल्दी से जल्दी कर, करूंगा। मतलब इतना मैंने दृढ़ संकल्प अपनाया था ताकि ये कर सकूं, लेकिन सारी प्लानिंग पे पानी फेर देती है ये सीरीज। अब उसका रीजन क्या है, हम धीरे धीरे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो हम इस कहानी, इस सीरीज की कहानी के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। एक Heeramandi नाम की एक जगह है जहां पर तवायफों का कब्जा है, या फिर वो उनका ही एरिया है जो इश्क करना सिखाती है, मतलब तवायफ लोगों को इश्क करना सिखा रही हैं। अब इस सीरीज का नाम को अगर आप देखें ना, Heeramandi, तो समझ जाओगे कि औरतों को हीरा कहा गया है, यानी औरतों का बाजार जिस तरीके ने, मतलब एक इनडायरेक्टली तरीके से इसमें बोला गया है। अब Heeramandi में एक मल्लिकाजान करके एक औरत है, ये लेडी है, तवायफ है, जो भी है, तो उसका बहुत ज्यादा दबदबा है, उसी की मतलब एक तरीके से वो रानी है वहां की, ऐसा समझ लो। काफी ज्यादा जो शाही परिवार है उसके अंदर उसकी काफी ज्यादा चलती है, वो वहां के नवाबों को इश्क करना सिखाती है। अब मल्लिकाजान को एक तरीके से टक्कर मिलती है उसकी मार्केट में फरदीन करके एक जो और तवायफ है जिसको प्ले किया Sonakshi Sinha ने। अब ये इन दोनों की टक्कर होती है भी कौन कब्जा करेगा महल के ऊपर या जो Heeramandi है उसके ऊपर वगैरह वगैरह। अब इसको लेकर दोनों के बीच में राजनीति, वही धोखा, प्यार, और इन दोनों का एक अलग पास्ट भी है, ये एक दूसरे से कैसे कनेक्टेड है, ये सारी चीजें इसके अंदर दिखाई गई हैं। अब इस सीरीज में भारत की आजादी के पहले का भी टाइम दिखाया गया है, तो ऑब्वियसली उसके अंदर भी थोड़ा बहुत फोकस किया गया, ज्यादा नहीं कहूंगा, थोड़ा बहुत फोकस किया गया। और जितना भी फोकस किया गया कोई इतना ज्यादा इंपैक्टफुल नहीं था कि हमें लगे कि हाँ यार बहुत ज्यादा अच्छा चीज दिखा दी, नहीं, बहुत ज्यादा बोर कर देती है। अब इस इस सीरीज का फर्स्ट हाफ की अगर हम बात करूं तो देखो यार, मुझे ये मुजरा या डांस या फिर ये संगीत इतना ज्यादा पसंद नहीं है जिस तरीके का इसके अंदर दिखाया गया है।
तो फर्स्ट हाफ तो इस सीरीज को बहुत ज्यादा बोर बनाता है मेरे लिए, मेरे पर्सपेक्टिव से मैं बात कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे नहीं देखने थे वो गाने या वो संगीत जिस तरीके का इसके अंदर देखने को मिल रहा था, या वो डांस नहीं देखना था। हाँ, सीरीज दिखने में काफी ज्यादा सुंदर है, हाँ इसके मेकअप या फिर इसका सेट डिजाइन या फिर इसकी ड्रेसिंग बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छे से चीजें हमारे सामने लगाई गई, मतलब दिखने में काफी ज्यादा रिच लगती है ये सीरीज। लेकिन उसके अलावा इसमें कहानी पर कम फोकस किया गया। अरे यार, उतना ध्यान कहानी पर दे देते तो ज्यादा बेटर होता, शायद दिमाग खराब ना होता। मैं इस सीरीज को एक मई को ही देखने बैठा था, लेकिन इतनी ज्यादा बोरियत करने लगी कि मुझे इस सीरीज को कंप्लीट करने में लगभग तीन से चार दिन लग गए। सोच कर देखो यार, इस सीरीज को देखने में जो मैंने एक दिन, मतलब फर्स्ट डे ही इसको देखना शुरू किया, उसको देखने में इतने दिन लग रहे हैं। ऑब्वियसली कहानी में कोई इतना दम नहीं रहा, इसने बहुत ज्यादा बोर कर दिया होगा, इसको देखकर नींद आने लगी हुई, वो सब चीजें होती हैं। और वो तो शुक्र है कि इसको थिएटर में कोई मूवी के तौर पे इसको रिलीज नहीं किया गया, क्योंकि अगर आपने इसको थिएटर में देखा होता तो आपका डेफिनेटली सर दर्द हो जाता और आप कहीं ना कहीं इसको बीच में ही छोड़कर भाग गए होते। ये ओटीटी पर आई है, काफी अच्छी बात है, काफी अच्छी इसलिए बात है क्योंकि इसमें स्किप करने का ऑप्शन है। जो आपको बोरियत कर रही है उस चीज को स्किप कर दो जल्दी से जल्दी, क्योंकि ये जल्दी जल्द ये सीरीज है वो आसानी से आप इसको झेल पाएंगे या फिर कहेंगे कि एक तरीके से पचा पाएंगे इस सीरीज को। अब अगर इस सीरीज की सिर्फ और सिर्फ कहानी पर अगर आप फोकस करो ना तो कुछ खास नहीं है स्टोरी। वही कि भाई साहब कोई दो इंसान जो है वो एक चीज के ऊपर या फिर एक जगह के ऊपर कब्जा करना चाहते हैं, इन दोनों का कोई पास्ट रहा है, अब एक दूसरे से वो लड़ रहे हैं, उसको लेकर यहाँ पर कोई राजनीति है, कोई किसी को धोखा दे रहा है, इन सब का मिक्सचर हमें देखने को मिल रहा है। अब इस सीरीज को जब आप कंप्लीट करते करते पहुंच के लास्ट एपिसोड तक जाओगे तो आपको लगेगा कि यार इस सीरीज को, ये कोई सीरीज नहीं है जिसको किसी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज किया गया, ये एक तरीके का स्टार प्लस या कलर टीवी के ऊपर, मतलब यहाँ पर सीरियल एक तरीके से आप ऐसा लगेगा कि वो सीरियल ही देख रहे हो, वही रोना धोना, वही मेलोड्रामा, वही घिसी पिटी चीजें इसमें, वही बेकार से डायलॉग, कोई कुछ भी नया नहीं है। केवल मैं जैसे कह रहा हूँ कि संजय लीला भंसाली के द्वारा ये डायरेक्ट की गई सीरीज है, जिसमें आप बस ये समझ सकते हो कि इसके अंदर चीजें दिखने में काफी ज्यादा सुंदर हैं, ड्रेस होगी, मेकअप हो गया या फिर सेट डिजाइन होगी, वो काफी ज्यादा सुंदर है। एक तरीके से लगेगा यार बहुत सुंदर चीज चल रही है, लेकिन उसके अलावा इस सीरीज में कुछ भी नहीं है, ना कहानी पे इसमें फोकस है, एंडिंग बहुत ज्यादा बेकार है। जो एक टाइम दिखाया गया है कि आजादी के पहले का टाइम है तो आजादी के लिए यहाँ पर संघर्ष कर रहे हैं, वो बहुत ज्यादा बेकार है। प्यार, इश्क, मोहब्बत, इस पे फोकस करने की इसमें कोशिश की गई है, लेकिन वो भी इतना कुछ इंटरेस्टिंग हमें नहीं लगता है। इमोशनल एंगल भी डाला गया है, वो कहीं से भी इमोशनल नहीं करता है। कुल टोटल मेरी तरफ से तो देखो यार, इस सीरीज को मैं देना चाहूंगा टू आउट ऑफ टेन। रीजन दो देने का भी पीछे यह है क्योंकि दिखने में सुंदर है, बाकी इसके अंदर कोई कहानी नहीं है या फिर इसके अंदर कोई अच्छे के डायलॉग नहीं है, कोई गाने, कोई डांस मुझे इतने कुछ खास पसंद नहीं है।
फुल ऑन एक तरीके से एंटरटेनमेंट नहीं, एक सरदर्द के तौर पे ये सीरीज बनाई गई है। अगर आप लोगों ने सीरीज देखी तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। हाँ, आपको बहुत ज्यादा सुंदर रिच एक तरीके से सीरीज देखनी है तो बेशक आप इसको देख सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि आप इसकी एक या दो ही एपिसोड देखोगे डेफिनेटली आप इसको बंद ही कर दोगे। तो मैं तो यही कहूंगा यार स्किप कर दो, कोई काम की सीरीज तो है नहीं। और मुझे ऐसा लग रहा है कि Bollywood के वाकई में उल्टे दिन ही लगे हुए हैं, क्योंकि जिस तरीके की सीरीज या मूवीज लेके आ रहे हैं कोई ढंग का काम नहीं कर रहे हैं। या बड़े मियाँ छोटे मियाँ मूवी देख लो, या रुसलान मूवी देख लो, या उससे पहले एक अमेज़न के ऊपर एक मूवी आई थी ए वतन मेरे वतन करके, शायद मैं उसका नाम भूल गया हूँ, अच्छी बात है उसको भूल गया हूँ। तो एक एनिमल जो है वो मूवी थी वो काफी अच्छी थी, या फिर मडगांव एक्सप्रेस थी वो मूवी अच्छी थी। ये लगती है कि कुछ एक मूवी है, दो गिनी चुनी मूवी आती है जो अच्छी होती है, लेकिन ज्यादातर Bollywood का काम जो है एक तरीके से कचरा पैदा करना ही है और जो इस तरीके से चल पड़ा है। मुझे लगता है कि इनको बहुत ज्यादा फोकस करना चाहिए अपने लेखन के ऊपर, अपनी राइटिंग के ऊपर कि भाई किस तरीके की सीरीज लानी चाहिए, बजाय इसके कि आप उसको सुंदर बना। वो तो अलग चीजें होंगी ना, वो कोई इतनी नेसेसरी चीज नहीं है। आपको नेसेसरी चीज क्या करना है भाई साहब, आपको कहानी पे फोकस करना है जिससे ऑडियंस उसके साथ जुड़ी रहे। तो देखो मेरी तरफ से जैसे मैंने कहा इसको दो ही स्टार दूंगा। अगर आप लोगों ने देखी तो प्लीज कमेंट करना कि अगर कैसी लगी, नहीं देखी तो भूल जाओ इस सीरीज को। बस आज के लिए इतना रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।